हेलो डियर स्टुदेंट्स सभी बेरुजगार स्टुदेंट्स के लिए एक मुमेंट चल रहा है और इस मुमेंट का नाम दिया गया सपोर्डिंग दाइस पीक और एसे सी रेलवे बैंक एंड जांस तो मुझसे भी कहा गया है कि आप दी एक वीडियो बनाएए तो बच्चों का थोड़ा सपोर्ट होगा तो आज तो मैं कोचिंग पढ़ा रहा हूं कभी मैं भी स्टुदेंट था तो मुझे वो दिन भी याद हैं आज से आग दस साल पहले के जब एसे सी बैंक रेलवे के कुछ इस तरह के एक्जाम हुआ करते थे कि सायद ही कोई संडे होता था जिस दिन को एक्जाम नहीं होता था किसी किसी संडे को तो दो दो तीन तीन एक्जाम हुआ करते थे सालक पे चलने की जगा नहीं रहती लॉर्ज में रुखने का जगा नहीं मिलता था बच्चे स्टेशन पर सोया करते थे एक दौर वह भी था लेकिन अब अब तो अच्छे दिन आ गए हैं अब बच्चे क्रू साड़क पे रहेंगे जब एक्जामे नहीं होगा पंद्रा पंद्रा साल से बच्चे रूम लेके लाज में रह रहेंगे दो हजार चवदा तेरा पंद्रा सोला का रिजल्ट अभी तक नहीं आया है तो कोट पहुंच गया है और सरकार चाहती है कि मैटर सुप्रीम कोर्ट तक जाए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में वकीलों की फीज ददस लाग रुपया है बीजबीच लाख रुपया है वो सब जानते हैं कि बच्चा दो हीरिंग से ज़्यादा जेल नहीं पाएगा ऐसी स्थिती बना दी है इतना जादा आत्म निर्भरता ला रही है सरकार बच्चों के अंदर इतनी जादा आत्म निर्भरता ला रही है कि बहुत जल्दी वो दिन आने वाले हैं अभी तो कुछ सबजी बेच रहते हैं अब कुछ पकोड़े की भी दुकान लगाएंगे च दिकत इस बात की है कि खरीदेगा कौन जब सारी बच्चे पकोड़ाओ चाय बीचिंगे। समय बदल रहा है। लोक्तंत्र और लोक्प्रियता दोनों में अंतर है। सोवियत संग में वहां के राश्पती मुर्गे उर्गे को दाना डाला करते थे। देखो किस तरह पतन हुआ। बहुमत का गलत अर्थ नहीं निकालना चाहिए। लोगों की नाराजगी किसी के प्रतिथी आपको बहुमत मिला। संसद में भी आवाज नहीं उठ रही है। सड़क पे आवाज उठ रही है। विपच्छ भी एकदम खामोस है। संस्थाओं के नाम बदले जा रहे हैं। 29 मई 2019 को PCS के पेपर आउट होने पे कितनी बड़ी जांच हुए। आज 15 महीना हो गया कुछ नहीं हुआ। 3 साल पहले CBI जांच बैठी थी कुछ नहीं हुआ। कि गिरफ्तार नहीं हुआ। कोई F.I.R. दर्ज नहीं हुई। एक F.I.R. भी अज्यात के नाम पे दर्ज हुई। क्यों अज्यात के नाम पे। अभी परसों की बात है मैंने देखा है एक क्रेन को गुजरते हुए। यहीं लाभाद में। उस पे अम लोग चुकी बज़पन से नहीं हैं लिखा रहता था इंदियन रेइल्वे। उस पे किसी नीजी कंपनी का नाम लिखा हुआ। किसी नीजी कंपनी का नाम लिखा हुआ। अभी कल की नीज है caso расп नहीं कत्या की बात कर रहा हूं 19 ratios चारीक एक बहुत बड़ी मार्केटिंग संस्था उभी बिग गई 25 जार करोण रुपे में बिग गई अब इस हिंदुस्तान को दो चार परिवार मिलके चलाएंगे राज करेंगे अगर इरादा यही है आपका 2024 तक 2030 तक तो सबसे पहले आप सर्मिधान में से समाजवादी सब धटा दीजिए पूजीवादी लिग दीजिए सब मुश्कुराते हैं सब खुश रहते हैं कौन आप से करोड़ों मांग रहा है 500 रुपिया देने में तो आपकी हालत खराब होगी एक गरिमापूर जीवन जीना चाहते हैं सब जी भी रहे थे खुश थे नाराज थे लेकिन खुश थे अब तो आप बत्तर इस्थिति में लाते जा रहे हैं इस मुमेंट से जितने भी टीचर्स जुड़े हैं खास करिया स्टुडेंट जीन भी कोचिंगों के तो मैं उनसे यही कहना चाहूँगा कि इस मुद्दे से बटकना नहीं इस मुद्दे को लेके बटना नहीं हम सब एक हैं मैं अपनी संस्था से हमेशा ये कोशिस करता हूँ कि बच्चों के साथ तन मन धन के साथ खड़े रहा है इसमें मैं कैसे पीछे रह सकता हूँ मैं आज भी यही कह रहा हूँ और भी जो टीचर्स हैं और भी अन्य जो संस्था हैं बच्चे हैं आज कभी हम भी युवा थे आज कुछ नए बच्चे इंटर पास बीए फस्ट इयर वाले उनको लगता है सब ठीक है बस हमको आईएस बनना है केवल 21 साल होना बाकी है भी एक ग्रेजुएशन कम्प्लीट हो जा है हम खट दे आईएस बनेंगे खट दे आईएस बनेंगे पता नहीं मीडिया क्या है अभी एक सेलिबिटी फेमिली है अभी तीन चार दिन पहले सुन रहा था उनके यहां बच्चा होने वाला जन्वरी में जन्वरी दोजार इक्किस में होगा तो हम लोग खुशी मना है कौन सा कपड़ा पहनेगा किस अस्पताल में होगा खुशी मना है यही एक इश्यू है न्यू चैनलों पर एजेंडा देखिए 70 परसंट तक क्या चला है क्या दिखाया जा रहा यह क्या जुन-जुना आप दे रहें अभी एक महीना पहले इन्होंने एक जुन-जुना दिया एन आरे नेस्टनल रिक्रूट्मेंट एजेंसी एक भरती करने वाली संस्ता होगी यह क्या है यह जो स्सी बैंक रेलवेज जैसे 200 इकजाम कराएगी पहले अलग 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 अगजाम होता था बीस बीस पचीस पचीस जार पद आते थे दो दो धाई-धाई लाग पद होते थे अब कुल मिला के दो हजार तीन हजार पद होंगे बीस में पेपर भी आउट होगा होगा की नहीं हुआ की नहीं यह कौन जानता लेकिन जब आप तालने पर उतार हो तो मैटर तोट में जाएगा जाँज बैटेगी लड़का ओवरेज हो जाएगा एक इस्टुडेंट का जीवन कितना तनावकून होता यह वो लोग क्या जाने जो बीना कोई इग्जाम दिये देश चला रहे है एनारे आप में बनाया आप बस एक मैंने देखा है कि इस सरकार में एक चीज बहुत जबरदस्त है महुत अच्छी पॉस्टिव ठिंकिंग कि जो काम करना चाहती है इसका कोई कुछ बिगाड़ नहीं पाता कर ले जाती है तो बहुत अच्छी चीज है आपने वेतन बढ़ाने वाला विजएक पांच मिनट में पारित करवा दिया दोनों सद्नों से 10-10 बजे राब तक सदन बैठा है तो एक प्रोजेक्ट आप लेके आईए एक विजएक लेकर आईए कि हिंदुस्तान में ग्राम प्रधान से लेके प्रधान मंत्री तक जो भी बनना चाहता है वो इसी एन आरे जैसी एक एजेंसी बनाईए और परिच्छा करवाईए जो इस एक्जाम को पास करेगा इसमें मैं इंग्लिस या हिंदी में से कोई एक बाइस भासाओं में से कोई एक रख ले जियास रिजिनिंग जैसे चीज़े होंगी मिनिमम क्राइटेरिया रख दीजिए कि 50 कोश्चन रहेगा हर टॉपिक से और 50 परसंट यानि 25 कोश्चन आप क्वालिफाई है इससे नीचे आप फेल हो जाएगे और फिर उसके बाद टाइप टेस्ट रख दीजिए इंग्लिस में 35 सब और हिंदी में 30 रख दीजिए यह भी तो कोई एक्जाम उक्जाम निकालेंगे बस इसे गवारों करीके देश चलाएंगे इनको जो सपोर्ट करन करते हैं नीचे आओ न्यू चैनलों पर दिखाया जा रहा है कि सोचल डिस्टेंसिंग के नियमों को तोड़ा जा रहा है सडक पे लोग भी लगा जाके देखिए नबबे परसंट लोग कौन यह वो लोग है कि अगर सडक पे ना निकले तो इनका परिवार खाए भीना मर ज बनादी जो हजार सोदह करेज़ट अभी ने तेरा करेज़ट अभी ने चाहता हूँ कि लिए एक बैकेंसे निकालते पांचों रुपया लड़के फीज देते हैं माल लीजीए एक करोन रुपया एक करोन बच्चे अगर फाउन फिलप करते हैं तो कितना पैसा आएगा हम पैसा वापस करेंगे सब क्या नोटन की है यही है अच्छे दिन आत्म निर्भर मेकिन इंडिया सबक सिखाएंगे जहां छोगी एक एक पैसा पंद्रा-पंद्रा लाग को सबके काउंट में आई गया अब पकाऊड़ेक दुकान खोलना किवल बाकी है को रोना आया कितना हला था किराया नहीं लिया जाएगा बच्चों सफीस नहीं ली जाएगी आप एक आदेश जारी कीजिए ना विजय पारित कीजिए कि छोड़िए पांच महीना छे महीना नहीं लेगा इस्टुडेंट्स का जाके आएगे किस तरह दिन बीत रहा है दो दो हजार तिन तीन हजार रुपया किराया है सामान बहार निकलवादी या मकान माली तो आप एक भी देख लेके आईए देखिए इसे कहते अच्छे दिन एयर कंडिशन कमरों में बैट के अच्छे दिन का अंदाजा नहीं लगाया जा सकता कितना आक्रोस है कभी उसका भी ऐसास है आपको अभी देखा होगा है स्टेट डिसलाइट ला दिये न लोग प्रियता लोग तंत्र में अंतर होता सबका साथ सबका विकास कहा गये उसन नारे आप नियमित रूप से छोड़ा चलिए ठीक है समय बदल लहा है टेक्नोलोजी बदल लही है आर्टिफिसल इंटेलियन्स आ गया पांते है पदों की संख्या कम हो गई ए भी मानते ही पदी ही गायब हो गई सब संवीदा पे सब संवीदा का मतलब आपको मालूम है सब का निजी करण आपको मालूम है निजी करण क्या होता है अमेरिका में देखिए निजी करण है पुरी तरीके इटली में है इस्पेन में कोरोना में सब से जाला मरने वालों की संख्या इतनी तेजी से वही थी अब भारत आ रहा है टिकिन बहुत दिन बाद क्यों ऐसा हुआ अमेरिका मेटली में क्योंकि वहाँ सरकारी गौर्रमेंट हॉस्पिटल नहीं थी गौर्रमेंट इंप्लॉईस की कमी थी तो जो प्राइवेट लोग थे जैसे कोरोना फैला बंग करके अपना भाग गए जहान है तो जहान है आपी का कहना है सब भाग गए डेथ रेट जो भारत में इतनी कम है दो परसेंट से नीचे आ रही है उसका बूल कारण है इसका समाजवादी सुरूप मिस्टित अर्थ विवस्ता का सुरूप आपने देखा OPD बंद करवा दिये गया प्रावेट सेक्टर का अब जिन मेडिकल कॉलेज में इलाज हो रहा है वो कौन है गवर्मेंट संसाद है इसको भी अगर बेच दिये होते तो लोग कहा जाते इनी बैंक करबचारियों के दम पे आपने अपने संसाधनों को गरीब तब के तक पहुचाने की कोस्ति की अगर A.B. नीजी होते तो कैसे काम चलता आप कुरोना का बहाना कितने दिन तक बनाएं ची का एक्जाम हो रहा नीट का हो रहा इस तो बड़ी अच्छी बात है अगर आप इक्जाम कराईए तो अच्छी चीज़ है माहों को हलका कीजिए यह B.8 का इंट्रेंस का इक्जाम का कोई तुक नहीं बनता था B.O का बनता है G. का बनता है नीट का बनता है यह सबसे पहले B.8 का इक्जाम कराए गया और ना जाने कितने एक्जाम आपने टाले अभी बिहार में लोग से वायों के बाहर लड़के लाठी खाए है कोरोना के नाम 2017 का रेज़न मांग रहते बच्चे आप नहीं दिए टीचर भरती के बारे में कुछ कहना ही जान चली रही थी बड़ा करीब तक पहुँच गया था मैटर अधिकारी ही चली हटा दिए गए सब पकोड़ा बेचिंगे एक मुमेंट था इस्पीक अब बच्चे आए तो हम उनसे यही कह दिया करें कोचिंग उचिंग करने क्या जरूरत है आप पकोड़िक जुकान लगाओ आज लगाओ जो चार-पांथ साल बाद कुछ रिडम पकड़ ले चार-छे गराहक मिल जाएंगे राजस्थान में जो कुछ हो रहा था मध्य प्रदेश में जो कुछ हो रहा था तब करोना नहीं था तब सोसल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो रहा था पच्चे कभी सोचते हैं अब मीडिया वाले मुद्दा उठाएंगे कोई न्यूट चैनल है इलेक्ट्रानिक मेडिया के तो खूर कोई बात में प्रिंट वीडिया में थोड़ा बहुत आता था वो भी दीरे-दीरे कम हो रहा एजेंड़ा अलग से ठोड़ा की दिखाना क्या है घुम्राह करना भड़काना एनारे मैंने कहा जैसे आपने एक संस्था बनाई है वैसे एक संस्था बनाई ये जो नेताओं का भी एक्जाम ले उसमें भी एज लिमिट हो अभी मैं अख़बार पढ़ रहा था उत्तर प्रदेश में प्रधानी का चुनाओ ना होने वाला है पंचायती राज़का उसमें दो बच्चे से जादा अगर है तो आप चुनाओं नहीं रच से ये कौन सी दो हो बीस और दोस हो अरे योग बेता भी कुछ होनी चाहिए एक एक्जाम करवाईए ना एक एक्जाम करवाईए हिटलर भी बहुत लोग प्रियता आना साहतो बाद में बना पहले लोग प्रियता की दम पर दो करोन रोजगार प्रतिवर्स देना है कि लेना यह आप तैकी जी अभी आपने एजेंड़ना नहीं तैर हो पा रहा है यह तो कुरोना था जिसकी वह सारी पोल खुल गई बिवस्ता की कि बड़े-बड़े पदों पे नेने लेने वाले लोग कैसे हैं मजदूरों के साथ आप कैसे पेशाय कर्णचारियों के साथ विद्यार्थियों के साथ अभी तीन-चार महिना पहले एक नाम सुनाए दे रहा था सोनु-सूप एक आदमी इंतजाम कर सकता है पर 28 राज्यों की सरकारे एक केंच सरकार मिलके विवस्था कायम नहीं कर सकती है काम करने का तरीका होता है आज आप सब चीजों का नीजी करण कर रहे हैं अगर यही मुसीबत आज से 20-25 साल बाद आती है तो जब कोई कर्मचारी ही नहीं रहेगा तो आप कैसे मुझ्य को टैकल करेंगे बताइए जो अच्चे ओवरेज हो चुके हैं वो आप रेजल का इंतिजार करेंगे कि अपना काम धंदा करेंगे बीटे करने वाला इंसान गाव में टेक्टर चला रहा है अब बीटीसी जो किए थे बीएट जो किए थे उनकी तो ख़य कोई बाती नहीं कहां पउचा दिया चीन को देखिए बुहान से निकला कोरोना वायरस आज वहां मुझ्य को कितना टैकल किये कंट्रोल किये जो कम्पनिया बुहान को छोड़के जा रही थी अब उनके पर आपका तो माइनस में चलागे मार्च में आपी का इस्टेटमेंट था पैसे की कोई कमी नहीं आज एक हप्ते से आपी के लोग कह रहे हैं कि पैसा नहीं ऐसे चलती है वे उस्ता कुछ जुन्दूना मत पकड़ाईए और जुन्दूने से सरकार नहीं चलती क्या जवाब दिया जाए बच्चों को अभी तो सब हैस्टेक कर रहे हैं कुछ दिन बाद यह सड़क पे होंगी विपच से भी इनका भरोसा खतम हो चुका आज विपच संसब में नहीं बिढ़ान समाओं में नहीं हर व्यक्ति के अंदर धीरे धीरे विपच बनता जा रहा है और यह बहुत खतरनाथ इस्तिती है यह बहुत खतरनाथ इस्तिती है इसे आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे यह है मन की बात मसालेदार नहीं मन की बात इसे मन की बात कहते हैं मन की बात का मतलब होता है दो तरफा आप खुद बोलिये भी और दूसरे की सुनिये भी इसे मन की बात कहते है तो ठीक है फ्रेंट्स यह फर्स था मैंने वक्चों को भी व्यक्तिका त्रूप से बताया था आप सभी बता दे रहा हूँ कि इस मुमेंट में हमारी संसाजनित क्लासे जल्वा प्रयाग राज तन मन धन से आपके साथ आप इसमें निश्चिंत रहे टेकर आप नाप नाप देगे